रीवा जिले के गुर तहसील अंतरगत द्राम बाधी में बिजली की सार्ट सर्कुट से आग लगने के कारण किसानों की फसल जलकर राख हो गई है गटना दोपहर करीब एक बज़े की बताई जा रही है जब सभी लोग अपने अपने घर के अंदर थे तब ही अचानक ट्रासपर्मर में सार्ट सर्कुट हुआ और आग खेप में भड़ा कुखी दोपहर के समय लू चलने की वज़र से आग और तेजी से फ्रैल गई और आग फ्रैलते ही पूरे गाउं में हड़कम मच गया किसानों ने आग जनी की जानकारी ततकाल गुड फायर ब्रिगेट को दी लेकिन फायर ब्रिगेट समय पर नहीं पहुचा तब तक खेप में खड़ी फसल पूरी तरह से समाप्थ हो गई हलाकि ग्रामेडों की मदद से इस भीसर आग पर काबू पा लिया गया लेकिन फसल नहीं बचाई जा सकी बताय जा रहा कि अगर आग में काबू ना पाया जाता तो यह आग इतनी भीसर थी कि पूरे गाँ को चपेट में ले सकती थी गेहू की फसल का सबसे अधिक नुकसान हुआ है तीन एकर के लगभग खेत में गेहू की खड़ी फसल पूरी तरह से जल कर राक हो गई है इस घटना में सबसे अधिक जिन किसानों का नुकसान हुआ है उनमें जितेंद्र दुवेदी, भानू प्रसार शर्मा और श्याम सखी दुवेदी हैं आईए सुनते हैं इन किसानों का क्या कुछ कहना है आप ने कहीं पूलिस प्रसासन फायर ब्रिगेट में दी है वह गाड़ी आ गई हमारी फायर विगेट की पर वह काफी लेट है और अब इठाने में बताएंगे अम तैसिल में जाके तो लगभग लगभग आप क्या मानता है कि आपको इसमें उपज क्या होती धायी तो चालिस मतलब तीस से चालिस कुंटल प्रती एकड़ की आसपास उन्होंने बताया था हमें तो उसी के हिसाब से हुआ है तो यह लगभग ट्रासफार्मर से ही आग लगती है इसको स्विप्ट कराने के लिए भी बोला है पर अब तो एक बालक हम नहां के भगवान के लि पानी काम था तो पूर नहीं पाया है तो लगभग आपका कितने एकड़ में फसल थी लगभग पची सभी डिश्मिल गया तो उन्होंने जाला है झाला है